जैसे एक बिस्तर पे जब आप सोते हो रात में, जिस बिस्तर पे आप सोते हो, सुबह उठ करके उसको साफ सफाई करते हो कि नहीं करते हो? बेडशीट ठीक करते हो, पिलो ठीक करते हो, क्विल्ट ठीक करते हो, सब कुछ ठीक कर देते हो आप। आप ऐसे सोचो कि आप डेली उस बिस्तर पे सोते हो, उठ के चले गए, उसको ठीक नहीं किया, अगले दिन आए, फिर सो गए, फिर उठ के चले गए, ठीक नहीं किया, फिर आए। सोचो क्या हाल होगा छह दिन में, सात दिन में उस बिस्तर का, चौदह दिन में क्या हाल होगा। इक्कीस दिन बाद शायद उस बेड से आपको मतलब इतनी बदबू आने लगेगी आप उस पर सोना पसंद नहीं करो। सेम तो यहाँ भी है ना, सेम तो यहाँ भी है ना, ये दिमाग। इसीलिए इन ट्रेनिंग्स की जरूरत है, इसीलिए बुक्स पढ़ने की जरूरत है, इसीलिए प्रोसेसेस को फॉलो करने की जरूरत है। बहुत पहले हमारे अपलाइन हमको कहा करते थे, आप एक बात बताओ, आप में से कोई अगर मेरे सामने होता तो मैं ये सवाल पूछता, आप डेली क्यों नहाते हो, आप डेली ब्रश क्यों करते हो? प्रोसेस है, डेली नहाना प्रोसेस है, डेली ब्रश करना प्रोसेस है, बट क्यों करते हो? क्योंकि शरीर साफ रखना है, क्योंकि टीथ साफ रखने हैं, नहीं करेंगे तो केरीज लग जाएँगी, कैविटीज बन जाएँगी, पता नहीं क्या क्या हो जाएगा, बॉडी में जाने जुएँ लग जाएँगे, वो I don't know खटमल क्या क्या शुरू हो जाएगा। बट द पॉइंट इज, शरीर को साफ करने के लिए आप डेली नहाते हो, टूथ को साफ करने के लिए आप डेली ब्रश करते हो, बट दिमाग जिसमें डेली बीस पच्चीस तीस हजार थॉट्स आते हैं, जिसमें से कि अस्सी परसेंट नेगेटिव थॉट्स होते हैं, उसको साफ करने के लिए आप क्या कर रहे हो, उसको क्लीन करने के लिए आप क्या कर रहे हो? क्योंकि अगर वो क्लीन नहीं होगा ना, अगर ये क्लीन नहीं होगा, तो इतने थॉट्स हैं ना, आप देखना चाहते हो, ये बिल्कुल वैसे है, आप विजुलाइज करो कि आप जहाँ भी बैठे हो वहाँ से सौ मीटर दूर कोई कार खड़ी है या कोई सामान रखा है जो आपको क्लियरली दिख रहा है, अभी बिल्कुल क्लियरली दिख रहा है, सौ मीटर की दूरी पे है एक कार खड़ी है, आप उसको क्लियरली देख रहे हो, आप बिल्कुल देख पा रहे हो कि ऑडी खड़ी है, लाल रंग की, क्लीन क्लियर चमकती हुई। लेकिन सडनली आसपास से बहुत ढेर सारे लोग आ जाएँ, बहुत ढेर सारी भीड़ इकट्ठी हो जाए, तो क्या आप उस कार को क्लियरली देख पाओगे? नहीं देख पाएँगे ना। Same happens here. आपने डिसाइड किया कि मैं ये BUSINESS करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे अपनी माँ को बेहतर ज़िंदगी देनी है, अपने बच्चों को बेहतर ज़िंदगी देनी है, एक बेहतर घर खरीदना है, एक बेहतर लाइफस्टाइल देनी है। क्लियर था जब आपने डिसाइड किया। जिस दिन आपने ये सोच के अपने अपलाइन को हाँ कहा, जिस दिन आपने अपना प्रोडक्ट परचेज किया पैसे ट्रांसफर करके, उस दिन ये थॉट प्रोसेस क्लियर था। लेकिन आपने बिकॉज़ आपने प्रोसेसेस फॉलो नहीं किए या बिकॉज़ इंसान का दिमाग ऐसा ही होता है, वो बीस हज़ार थॉट आने लगे, किसी दोस्त ने कुछ कहा, किसी परिवार वाले ने कुछ कहा, चचा ने कुछ कहा, भाई ने कुछ कहा, वाइफ ने कुछ कहा, हस्बैंड ने कुछ कहा, इतने ढेर सारे थॉट्स आ जाते हैं, ऐसी क्लाउडिंग हो जाती है कि आप जो देख करके इस BUSINESS को शुरू कर रहे थे ना, वो धुंधला दिखने लगता है। वो क्लैरिटी नहीं होती कि मैंने क्यों शुरू किया।
दिमाग में इतने थॉट्स आ जाते हैं, क्लाउडिंग शुरू हो जाती है, विजन ब्लर होने लगता है। And that's the point. इसीलिए अपने BUSINESS में, इसीलिए स्पोर्ट्स में, इसीलिए फिल्म इंडस्ट्री में, इसीलिए हर फील्ड में प्रोसेस बनाए गए हैं। वो प्रोसेस आपकी मेंटली जो क्लटरिंग है ना, इसको दूर करते हैं। इवन स्टडीज में, पढ़ाई में जो लोग भी तैयारी करते हैं, चाहे मेडिकल की करें या इंजीनियरिंग की करें या आईएएस की करें, सिविल, जिसकी भी तैयारी करते हैं, वो लोग भी इसी थॉट से आते हैं कि मुझे आईएएस बनना है या मुझे डॉक्टर बनना है। बट इतने ढेर सारे एक्सपीरियंसेस होते हैं, इतने लोग मिलते हैं, इतनी चीजें दिखाई देती हैं कि धीरे धीरे ना वो जो गोल डिसाइड करके वो आए होते हैं वो दूर होने लगता है, वो धुंधला होने लगता है, क्लाउडिंग होने लगती है। और अगर वो सही कोचिंग में है, अगर वो सही एसोसिएशन में है, अगर वो सही जगह पे है, तो ये जो कोचिंग के जो प्रोसेसेस होंगे, जो वो टीचर्स होंगे, जो काउंसलिंग होगी, जो लोग उनसे बात करेंगे, जो सीनियर्स उनसे बात करेंगे, वो सब क्या करने लगते हैं, इस क्लाउडिंग को दूर करने लगते हैं। भाई ऐसा मत सोचो, इस इंसान की बातें मत सुनो, उनकी बातें सुनो जो सक्सेसफुल हो, ये किताब पढ़ो, इस एसोसिएशन में रहो, ये ये चीजें अपने लाइफ के शेड्यूल से निकाल दो, डेली टाइम देना शुरू करो, हर रोज अपलाइन से मिलो, हर रोज वीडियोस देखो, हर रोज ये प्रोसेसेस बनाए गए ताकि जिस एम के साथ, मैं हमेशा बोलता हूं ड्रीम इज अ वर्ड जो हमको समझ में आ गया, लेकिन जब हम BUSINESS शुरू करते हैं ना तो हमको बहुत क्लैरिटी नहीं होती, हमको लगता है ड्रीम वो है ना एक सपनों की दुनिया। तो उस ड्रीम को मैं बोलता हूं एम। आज आप ना अपने आप से पहला सवाल तो यही पूछो, आपकी जिंदगी का एम क्या है, धरती पे आप आए क्यों हो, किस लिए आए हो आप।